हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल Baseem tech में। तो दोस्तों, आज मैं आपको Asian Paint के CalcieKaroda के बारे में बताने वाला हूँ, ब्रॉक्लोस टेक्सचर के बारे में, टेक्सचर के बारे में। तो आप देख सकते हो दोस्तों, ये हमने बॉल पहले CalcieKaroda का पेस्ट लगा के तैयार कर रखी है, जैसे हम सारी बॉल्स तैयार करते हैं, प्राइमर पुट्टी प्राइमर। और उसके बाद हमने इस पर CalcieKaroda का पेस्ट लगा दिया है, जो आप देख सकते हो अच्छी तरीके से। और हमने एक इसके ऊपर प्रैक्टिकल कोट भी लगा रखा है पहले ही। तो उसके बाद आती है दोस्तों ब्रॉकलो टेक्सचर की बारी। तो दोस्तों एक ब्रॉकलो स्टेंसिल आता है, ये देख सकते हो आप। ये स्टेंसिल को हमने अच्छी तरीके से देख लो, अच्छी तरीके से पकड़वा के इस पर CalcieKaroda का मटेरियल लगाना है। और इसमें बनाने के लिए दोस्तों कम से कम तीन जने होने चाहिए स्टेंसिल को पकड़ने के लिए, दो जने, या फिर स्टेंसिल को टेप से चिपका लो। और दोस्तों एक बात और मैं इसमें बताता चलूँ आपको, जब इसको हम बनाते हैं तो दोस्तों ये बिल्कुल नहीं हिलना चाहिए बिल्कुल। और ट्रॉबल और स्क्रैपर हमारे साथ होना चाहिए और ट्रॉबल बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए, देख सकते हो दोस्तों। और इसमें थोड़ा थोड़ा मटेरियल लगा देना है चारों तरफ से, जो आप देख सकते हो चारों तरफ से हम मटेरियल लगा रहे हैं। और चारों तरफ से मटेरियल लगा, कहीं पे ज़्यादा कहीं पे कम नहीं होना चाहिए। मटेरियल को एक सार अच्छी तरीके से कर लेना है। और एक सार करने में देख सकते हो आप, ये देखो दोस्तों एक सार कर लेना है बढ़िया अच्छी तरीके से, आप देख सकते हो एक सार करते हुए। अब हम आपको दिखाते हैं, देखो ये देखो, ये देख सकते हो दोस्तों, ऊपर से नीचे दाएं से बाएं इसको अच्छी तरीके से स्टेंसिल को अच्छी तरीके से भर देना है, आप देख सकते हो। और दोस्तों मैं बता दूं आपको, ये जो मटेरियल होता है ये रेडी टू यूज होता है, इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है। इसमें कलर वाइट भी आता है और ऑफ वाइट भी आ सकता है, आप देख सकते हो। ये देखो दोस्तों ऐसे लगाया हमने और इसको सीधा अच्छी तरीके से इसको कर देना है एक साथ बिल्कुल अच्छी तरीके से। और ऐसे करना है दोस्तों, ये देखो दोस्तों, और ये हमने बना के स्टेंसिल हटा दिया, आप देख सकते हो, ये देखो दोस्तों। और दूसरा बनाने का लग्गा लगा दिया, यानी दूसरा चालू कर दिया हमने, देख सकते हो आप। ये देखो दोस्तों दूसरा हमने ये चालू कर दिया और एप्लीकेशन उसी तरीके से लगानी हमने चालू कर दी। ब्रॉकलो टेक्सचर है, Asian Paint CalcieKaroda में ये बनता है दोस्तों।
तो आपको मैं बता दूँ, ये जो स्टेंसिल है ये व्रकलो के नाम से आती है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ, जब आप इसको बनाओ तो एक आप अपने साथ में ड्रायर भी रखना, क्योंकि आप जब बनाओगे तो लंबी बॉल पे बनाओगे तो आपको इसके जोंडों पे लगाना पड़ेगा। ड्रायर से हवा मार के उन जोंडों को सुखा देना है, ताकि हमारा स्टेंसिल बिल्कुल जब हम लगाएँ तो मटेरियल इस पर चिपके ना बिल्कुल भी और हमारे जोंड अच्छी तरीके से मिल जाएँ। तो दोस्तों ये हमने आपको एक फट्टे पे बना के दिखाया है, तो इसमें हमने ड्रायर नहीं लिया है। और दोस्तों जैसे ये उठ रहा है ऐसा नहीं उठना चाहिए, इसको माल लगा के बिल्कुल फ्रेश करना चाहिए दोस्तों। और इसमें मैं आपको जोंड भी लगाने के बारे में बताऊंगा, जोंड कैसे लगाए जाते हैं वो भी मैं अभी आपको इसमें बताऊंगा। और ये देखो दोस्तों, आराम से बिल्कुल प्यार से, ज़्यादा टेट हाथ से खींचोगे तो हमारा स्टेंसिल फटने का डर होता है दोस्तों। और ट्रोबल से हमने इसको अच्छी तरीके से खींच लेना है। और दोस्तों इसमें माल वेस्ट नहीं करना है, ये बहुत महंगा मटेरियल आता है। ये देखो दोस्तों, ये देखो प्यार से हमने, ये देखो प्यार से करा और ये स्टेंसिल उठा दिया। और ये हमारा दोस्तों देख सकते हो डिजाइन बन गया। अब दोस्तों ये देखो, जहाँ पे हमारा पहला डिजाइन है उसी के ऊपर हमने स्टेंसिल को रख देना है। ये देखो दोस्तों, ये ध्यान से देखना है, इसको हम जोड़ लगा रहे हैं, ये देखो, और रख देना है। और जो बाकी बचा स्टेंसिल है उसको फोल्ड कर देना है। और मटेरियल उठाया और इसके ऊपर एप्लीकेशन लगानी चालू कर दी। कहीं पे दोस्तों जैसे आप लगाओ तो ड्रायर लेना ना, थोड़ी हवा मार लेना। ये तो हमारा छोटा पैटर्न है, आप बड़ी बॉल पे बनाओगे तो आपको प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आएगी, प्रॉब्लम क्रिएट होगी बहुत ज़्यादा। और दोस्तों देख सकते हो हमने नीचे उसी तरीके से स्टेंसिल के ऊपर स्टेंसिल रखा, जहाँ से मतलब उसी के ऊपर स्टेंसिल आ जाता है और बनाना चालू कर देना है। ये देखो दोस्तों, तो आपको दोस्तों इसमें ड्रायर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। ये देखो दोस्तों, ये देखो, और इसको ऊपर से नीचे दाएं से बाएं हमने मटेरियल को करना है और ज़्यादा टाइट हाथ से नहीं करना है, बहुत आराम से करना है, नहीं तो हमारा स्टेंसिल फट जाएगा और काम सारा ख़राब हो जाएगा। और ट्रोबल बिल्कुल साफ़ रहनी चाहिए, जितनी ट्रोबल साफ़ रहेगी आपके स्टेंसिल को नहीं पकड़ेगी, ट्रोबल साफ़ नहीं होगी तो आपके स्टेंसिल को ट्रोबल पकड़ेगी और स्टेंसिल बार बार उठेगा और फटने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहेंगे। ये देखो दोस्तों, ये देखो, ये आराम से हमने सारी तरफ, ये देखो दोस्तों, ये देखो ऐसे कर लेना है ताकि ये बाहर ना निकले। उसके बाद दोस्तों आती है सैंपल तैयार हो गया, ये आप दे सकते हो, ये कितना प्यारा डिजाइन आया है। अब इसको रह गया कलर करना।
अभी रहता है, इसको कलर करना रहता है और इसमें प्रैक्टिस कोड लगाना रहता है, वो भी आपको हम अभी दिखाएँगे। तो दोस्तों इसमें आपको दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा कहीं कहीं पे प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है, जैसे कि स्टेंसिल उठ गया है। तो इसको दोस्तों क्या करना है आपको मैं बता दूं, एक पत्ती लेनी है, पत्ती से इसको निकाल देना है, आराम से ये मटेरियल निकल जाता है। तो दोस्तों आप डिज़ाइन देख सकते हो कितना प्यारा डिज़ाइन लग रहा है ये। ये देखो दोस्तों, जैसे कि हम लोग जाली में कटिंग कराते हैं वो सेम डिज़ाइन है ये। और ब्लॉकलो इसको नाम है, ब्रॉकलो इसका नाम है। और ये Asian Paint का डिज़ाइन है, CalcieKaroda में ये बनता है और ब्रॉकलो इसका नाम है डिज़ाइन का, आप देख सकते हो। उसके बाद जब ये तैयार हो जाए तो इसको चार से छः घंटे सूखने देना है, कम से कम चार से छः, नहीं तो सुबह बनाओ तो अगले दिन ही बनाना है। इसके ऊपर प्रैक्टिस कोड जो है अगले दिन ही लगाना आप, ना कि एक दो घंटे में नहीं। उसके बाद जब ये चार से छः घंटे बाद सूखने के बाद आती है इसके ऊपर प्रैक्टिस कोट की बारी। तो दोस्तों जो प्रैक्टिस कोट होता है वो Asian Paint का होता है और उसको टिंट करवा लेना है आपने जोन से भी कलर में, और उसमें एक लीटर में तीन लीटर पानी पड़ता है। एक लीटर में दोस्तों ध्यान रखना तीन लीटर पानी पड़ता है। और इसको स्पंज, सी स्पंज वाले रूलर से इसके ऊपर एप्लीकेशन कर देना है। एक कोट, दो कोट नहीं करना दोस्तों, एक कोट करना है इसके ऊपर, आप देख सकते हो। एक कोट इसके ऊपर हमने एप्लीकेशन करना है। तो दोस्तों जैसे ही हम इसके ऊपर एप्लीकेशन करेंगे तो कहीं पे डायरेक्ट कहीं पे लाइट हो जाएगा। तो हमने एक लेना है स्पंज, जो आम कहीं से शॉप से मिल जाएगा, और इसको उस जगह से मर्च कर लेना चालू करना है, इसको मर्च कर देना है। ये देख सकते हो दोस्तों, ये लगाना है और फिर उसके बाद इसको मर्च कर देना है। ये देखो, ये देख सकते हो दोस्तों, इसको मर्च कर देना है। ये देखो आगे आगे प्राइवेट कोड लग रहा है और पीछे पीछे से ये मर्च होता आ रहा है। ये देखो, ये देखो दोस्तों, तो कहीं कहीं पे डायरेक्ट कहीं पे लाइट, ये हमारा पैटर्न निकल रहा है। ये देख सकते हो आप, कहीं पे डायरेक्ट होगा कहीं पे लाइट होगा, ये पैटर्न बनना है हमारा दोस्तों। तो ये जो होता है नहीं पैटर्न दोस्तों, ये ध्यान रखना है कि इसको मर्च जो करना है वो दाएं से बाएं करना है, ना कि चारों तरफ करना है। ये देखो दाएं से बाएं एक तरफ को ही करना है, और जहाँ जहाँ पे ज़्यादा लगा हुआ है दो स्पंज लेनी है, उसको साफ भी कर लेना है दूसरी वाली से साथ के साथ, ना कि ऐसा नहीं है एक स्पंज से ही आप करते रहो और उसमें मटेरियल बढ़ता रहे और वो सारी जगह चिपकता रहे। ये देखो दोस्तों, ये देखो कहीं पे आपका डिजाइन ये डार्क होएगा, कहीं पे लाइट होगा। ये देखो इसको मर्च कर देना है अच्छी तरीके से। ये देखो, और दोस्तों ये कितना देखो प्यारा डिजाइन है, ये आप देख सकते हो। ये प्यारा, कितना प्यारा डिजाइन बना है आप बताओ। ये देखो कहीं पे डार्क है कहीं पे लाइट है, आप देख सकते हो। ये देखो ये देख सकते हो आप, बढ़िया अच्छा डिज़ाइन बना है। फिर दोस्तों इसके बाद इसको सूखने के बाद दो से तीन घंटे सूखने के बाद जब ये सूख जाता है तो इसके ऊपर आती है टॉप कोट गोल्ड की बारी। तो दोस्तों ये हमारा गोल्ड है Asian Paint डून सुपारी, और इसको लेना है रेडी टू यूज, यानी इसमें कोई पानी नहीं मिलाना है, एक स्पंज पे रख लेना है इसको और स्पंज से इसको कहीं कहीं पे लगा देना है गोल हाथ से। और दोस्तों गोल हाथ से लगाने के बाद इसको सारी जगह मर्च करना है। ये देखो दोस्तों सारी जगह अच्छी तरीके से मर्च करना है। ये देखो थोड़ा थोड़ा लगाना है, ना कि दोस्तों ज़्यादा ज़्यादा, जहाँ डार्क है वहाँ भी लगाना है, जहाँ लाइट है वहाँ भी लगाना है। अच्छी तरीके से इसको लगा देना है। ये देखो दोस्तों आप देख सकते हो उसको अच्छी तरीके से लगाना है, दाएं से बाएं, बाएं से दाएं, और इसमें पानी नहीं मिलाना है। पानी मिलाओगे दोस्तों तो आपका टॉप कोट पतला हो जाएगा और ये नीचे ढरक के आ जाएगा, मतलब बहने लगेगा और आपका पैटर्न ख़राब होने के चांसेस रहेंगे। तो दोस्तों इससे ख़राब होने से पहले ही आपको इसमें पानी नहीं मिलाना है और इसको गोल्ड कर देना है। तो दोस्तों गोल्ड कर देना है और हल्के हाथ से गोल्ड करना है। ये अच्छे से मर्ज कर देना है आपको, मर्ज एक दूसरे में बिल्कुल। ये देखो दोस्तों, और हमारा पैटर्न कुछ ही समय में रेडी होने वाला है। आप देख सकते हो कहीं पे डार्क है, कहीं पे लाइट। और ये दोस्तों हमारा फाइनल पैटर्न है। तो ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को share, subscribe and like and comment करें। और दोस्तों ये देख सकते हो हमारा फाइनल डिज़ाइन बन गया है। तो कमेंट करके दोस्तों हमें बताओ कि ये वीडियो आपको और ये डिज़ाइन कैसा लगा। Thank you दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताना, प्लीज़ कमेंट।